Halo dosto, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज का सेशन बहुत ही महत्वपूर्ण होगा आपके लिए कि BPH kya h, बेनाइन prostate हाइपरट्रॉफी, यानी prostate का साइज क्यों बढ़ता है, बूढ़े एज में prostate की समस्या ज़्यादा क्यों होती है, पेशाब क्यों रुक रुक के होती है, पेशाब में जलन क्यों होती है, हमारे बूढ़े दादा क्यों ऐसा शिकायत करते हैं, उसी के बारे में जानेंगे। BPH आखिर होता क्या है, होने का कारण क्या है। तो BPH एक prostate में इन्फ्लामेशन, मतलब prostate ग्लैंड का इनलार्जमेंट है। prostate ग्लैंड पाया कहाँ जाता है? ब्लाडर के जस्ट नीचे और यूरेथ्रा का जहाँ ओपनिंग होता है, दोनों जंक्शन यानी नेक और ब्लाडर के पास ये एक ग्लैंड पाया जाता है जिसमें हाइपरट्रॉफी होने के वजह से ये परेशानी आती है। इसमें होता क्या है, जब बढ़ जाता है तो आपको पेशाब करने में दिक्कत होती है, रुक रुक के पेशाब होता है, बार बार जाने की इच्छा होता है, कभी जाते हैं तो मन संतुष्ट नहीं होता, हमेशा अर्जेंसी बनी रहती है। ये आप जान गए BPH होता क्या है। अब जानिए होने का कारण क्या है। तो ऐसे देखा गया है कि इसका अभी तक होने का एग्जैक्ट अननोन कारण माना गया है, लेकिन कुछ ऐसे रिसर्चर इसको बोले हैं कि यदि हम लोग का जनरली होता क्या है, मेल में टेस्टोस्टेरोन का लेवल बढ़ा रहता है, यदि टेस्टोस्टेरोन का लेवल घट जाए अचानक और एस्ट्रोजन का लेवल बढ़ जाए, ये हार्मोन है दोनों, ये टेस्टोस्टेरोन घटना और एस्ट्रोजन का लेवल बढ़ना एक कारण है आपको ये BPH लाने में मदद करता है। दूसरा एक कारण ये भी है कि डाइहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन, ये एक हार्मोन पाया जाता है जो कि जब प्यूबर्टी होती है, जब आप मेल जब ग्रोथ करने लगता है, उनका फंक्शन करने लगता है ये प्रोडक्टिव सिस्टम, तो उस समय prostate को बनाने में ये हार्मोन मदद करता है। यही देखा गया है 50 से 55 साल के बीच जब जाते हैं तो उनको ये प्रोडक्शन मतलब डी डी एस टी जो है हार्मोन, ये ज़्यादातर बढ़ने, प्रोडक्शन बढ़ना शुरू होता है। इस वजह से क्या होता है, वो एक जगह एक्यूमुलेट, एक जगह जम जाता है, तो वो एक कारण बन जाता है BPH का। और अलग से भी साइड से देखते हैं, जैसे जिनको जेनेटिक हो सकता है, डायबिटिक पर्सन हो सकता है या ओबेज पर्सन भी हो सकता है। अब ये जान गए होने का कारण। अब चलिए लक्षण क्या होता है। लक्षण बार बार पेशाब करने की इच्छा होगी, एक बार में खुल के पेशाब नहीं होगी, ऐसा लगेगा हमेशा पेशाब बना हुआ है, रात में खास करके पेशाब बहुत बार बार उठ के जाना पड़ता है, दर्द होता है, हमेशा अर्जेंसी बनी रहती है, ड्रॉप ड्रॉप में होकर के पेशाब होता है और पेशाब में हमेशा झाग आते रहता है। इस तरह की कंडीशन यदि देखने को मिलेगा तो आप बोलेंगे किसी पेशेंट, कुछ ऐसे पेशेंट है जो यदि प्रेशर दे रहा है उसको उसमें ब्लड भी आ जाता है, बार बार जाने की इच्छा होती है, तो इस तरह के पेशेंट यदि आए, लक्षण बताए, तो आप समझ लीजिएगा कि ये कंडीशन BPH का हो सकता है।
अब चलिए हम लोग जानते हैं इसका कुछ Homoeopathic गाइडलाइन, कैसे इससे बचे, कैसे इससे बहुत जल्दी निजात पाएँ। तो हम लोग एक SBL कंपनी की Prostanum drops, Prostanum drops 10-10 बूंद करके भर दिन में 3 बार आधा कप पानी में दीजिएगा, बहुत बेहतर रिजल्ट है। और इसके बाद दिक्कत रह गया तो हम एक मदर टिंचर तैयार करके देते हैं, Chimaphilla Q, Equisatum Q, Sabal Serrulata Q, Hydrengea Q. ये चारों मदर टिंचर को आप बराबर मात्रा में, इक्वल मात्रा में मिक्स करके रख लीजिएगा। 20-20 बूंद करके आधा कप पानी में भर दिन में 3 बार लीजिएगा, इससे बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलता है। यदि क्रोनिक है तो थोड़ा तो टाइम लेगा, एक्यूट में तो बहुत जल्दी रिकवर हो जाता है। इसी तरह के नए वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल बने रहें। धन्यवाद।